हेलो एबरीबड़ी वल्कम बैक अगेन विट न्यूव वीडियो मैं रविन सिंग एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ हम सबके आप सबके यूट्यूब चैनल पे इसका नाम है तो फ्रेंज आप लोगे डिमांड वे एक बार फिर से आगया हूँ आपकी पसंद देदा सिरीज वीडियो लेके चालेंज वीडियो जिसमें हम चालेंज को कंप्लीट करेंगे एक चालेंजर रहेंगे रेंडम ली जो फर्स टाइम ही वीडियो देख रहें उनको थोड़ा सा बता देता हूँ एक रेंडम चालेंजर रहेंगे जिने हम पिक करेंगे रेंडम वेबसाइट के तुरू रेंडम ली पिक होगा और आपके सामने प्रोसेस होगा एंडेन वहां से हम उनका चालेंज पिक करेंगे अगर चालेंज आता है तो क्योंकि पिछली दो वीडियो मे मैंने ये चीज मेंशन किती मतलब मैं हर बार ये चीज टेलिग्राम पर आपको बताता रहता हूं कि यहाँ पर आप comment कीजिए आपका challenge पिक हो सकता है आप challenge कीजिए तो कोई भी challenge जो आप चाहते हों जो आपको लगता है कि मुझे complete करना चाहिए और बहुत सारे लोगों ने comment किया और जिसमें से आज एक comment पिक होगा और वो होंगे हमारे आज की दिन के challenger अगर आप भी next challenge series के challenger बनना चाहते हैं तो कुछ नहीं करना है इस वीडियो के comment section में जाना है एक challenge टाइप करना है और आने वाली वीडियो में भी आपको सेम यही चीज़ करनी है क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम जो challenge वीडियो बनाते हैं वहाँ पे एक की जगा दो तीन च step चलता रहता है आगे बढ़ता रहेगा तो आपको participation के लिए यह सिंपल सी process को follow करना है तो आज के दिन के first challenger की तरफ बढ़ते हैं हमारे first challenger हमें मिल चुके है राहुल नायर 8123 अब आपके जो challenge है या comment है उसको देखता है है अरे कहना क्या चाहते हो युर्जडी में एक मिनेट का trade कैड जिपी वाई जेपी वाई में भी एक मिनेट का trade okay he's saying that कि आपको दो ट्रेड लेनी है पाथ सेकिंड के अंदर ओके ही सेंग दैर कि पाथ सेकिंड के अंदर आपको दो ट्रेड प्लेस करनी है मतलब टाइम डिरेक्शन से पाथ सेकिन, बहलब इनों ने दिया है कि पाथ सेकिन बहुत जल्दी, फूरती से करने पड़ेंगे चीज़ जाएं, EUR-USD में एक मिनट की ट्रेड होनी चाहिए और CAT-JPMI में भी एक मिनट की ट्रेड होनी चाहिए और दोनों की दोनों ITM होनी चाहिए भाई भाई मज़ा आगया चालेंज अलग है कुछ हर बार के चालेंज जैसा नहीं है तो डिफिकल्ट भी लग रहा है देखते हैं बट अलग challenge है तो आपको पता है ऐसे challenges में हमीशा मज़ा आता है और मतलब कुछ सीखने को मिलता है एवकॉस और मैं चाहूंगा कि आप भी वीडियो देखें challenge देखें और exciting आप भी देखें कि क्या होता है क्या यह challenger जीते है या नहीं तो आपका जो राहूल चालेंज है वो एक्सेप्टेड तो यहां वे मैं मैं तयार हूँ क्याट जेपी वाई की स्क्रीन के साथ ठीक है 53 परसंट रिटर्न है भाई पार सेकिंड का समय दिया है उन्होंने और बॉनों के तो आइटीम होनी चाहिए ठीक है तो मैंने जल्दी से आपे ट्रेड जो है प्लेस कर दी है उसके वादर जाता हूं यहाँ पर यूरू-एसडी के साथ जल्दी-जल्दी क्यों के दो प्लेस कर दी है मुझे जहां तक लगता है कि मैंने ये पूरा काम पांट सेकिंड के अंदर किया है अगर आपको नहीं लगता तो भाई आप बता दीजिएगा ठीक है अब देखते हैं क्या होता है आपे मैंने दौनों ट्रेड्स आपके सामने आप दिखा दी है दो ट्रेड्स है और आप बता सकते हैं आपके सामने है आप बताएगा देखिएगा कि ट्रेड जो है वह पॉजिटिव ली क्लोज होती है नहीं होती दोनों के दोनों ट्रेड ठीक है यहां पर चालेंज जो है वह बहुत ही बहुत ज्यादा सिंपल है बाट डिफिकल्ट है पांच सेकंड के अंदर दो ट्रेड लेना तो आनलेसिस हम कर नहीं पाएंगे इनका मतलब यह ट्रिक था इस बेसिकली इस पूरी चालेंज का है यहां पर आप देख सकते हैं एक जो ट्रेड है हमारी वह आई टीम गई है और दूसरी जो ट्रेड है वो ड्रॉ हो चुकी है एन इन दिस केस हमारे जो चालेंजर है उन्होंने मुझे चालेंज हो आप ये चालेंज जीट चुका है है ओग्रैटलेशन चालेंजर की दरफ बढ़ते हैं तो आज के दिन के हमारे दूसरे जो चैलेंजर है उनका नाम है 63 अंडरस्कार डेजर्ट यहीप सा नाम है बट देखते इनका कॉमेंट क्या है टेक फाइफ ट्रेड्य्च 3 should be OTM 2 should be ITM in Kwikler Best of luck भाईया भाईया गो तो मिता परिशान कर देते हो फिर best of luck भी तो यार यहां बेना सीधा है मतलब 5 में से 3 OTM चाहिए और 2 ITM चाहिए लेट्स ट्राइ एक चलेंज आज के दिन हारी चुके हैं दिन अच्छा वैसे ही नहीं चल रहा है वर ट्राइ तो करना पड़ेगा ना सबसे पहले Kwikler जो है वो सलेक कर लेते हैं यहां पर Kwikler जो है वो सलेक कर लिया 3 ITM सॉरी 3 OTM, 2 ITM So, चाहलेंज हमारे इस चाहलेंज की 1st trade मैंने यहां पर लगा दी है आज तो मैं चाहता हूँ की ITM ना हो, OTM हो तो 1st OTM हमें बल चुकी है Let's go with the 2nd trade हम मैंने 2nd trade यहां पर लगा दी है क्योंकि वो भी मैं चाहता हूँ की OTM हो And again we got OTM अब हमें चाहिए 1 OTM and 2 ITM अब थोड़ा सा सोचना पड़ेगा The 3rd trade चाहलेंज की अब पूर डिरेक्शन यानि कॉल की तरफ आपकी स्क्रीन पे है और यह हमारी हो चुकी है positively close अब एक OTM चाहिए, एक आईटियम चाहिए पोड़ा सा एजी सा लग रहा है अब यह चालेंज तो मैंने यहां पर trade जो है वो प्लेस कर दी है $10 की और यहां पर हमारी जो trade है वो जा चुकी है ITM अब सिर्फ एट ट्रेड चाहिए और वो होनी चाहिए OTM इस चालेंज को जीतने के लिए पुट की डिरेक्शन में यहां पर मैंने trade जो है वो प्लेस कर दी है आपको क्या लगता है कौन हारेगा कौन जीतेगा और यहां पर trade जो है वो ITM नहीं गई है तो भाई आप लोग मुझे congratulations text में type करके भीचेंगे या फिर telegram पर message करके भीचेंगे या एक video message record करेंगे कि भाई congratulations अभी भाई आपने जो challenge है बहुत मुश्किल था बड़ complete कर लिया यहां पर एक छोटे से break के बाद हम एक बार फिर से आए मुझे लगता है कि एक और challenge जो है वो ले लेना चाहिए वीडियो थोड़ी छोटी है तो कोई बात नहीं आज की दिन के तीसरे challenger की तरफ बढ़ते है तो हमारे next challenger है अलू अरजुन-UY3YX तो first of all congratulations चलिए आपका comment पढ़ते है My challenge only one trade, no OTM ताई ऐसे challenge दो भाई मज़ा आ जाएगा पर लोब इन्होंने काए एक trade लेनी है उसमें OTM नहीं होना चाहिए ATM भी हो सकता है वो ITM भी हो सकता है ताइंक यू सो मच अलू अरजुन अगर अगर आप अलू अरजुन अच्छा नाव है मैंने काफे movies देखिए वर ठीक है तो challenge accepted तो currency पर यहाँ पर आपने mention नहीं किया timing आपने mention नहीं किया सिर्फ आपने बुलाए एक trade लेनी है बट OTM नहीं होनी चाहिए तो चलिए आपका इतना easy challenge जो आपने दिया easy मतलब ऐसा देखिए ऐसा नहीं कि मैं करी लूँगा easy मतलब comparison अगर हम करें ना बागी other challenges से तो बहुत मज़ा है इस challenge को लेके इसे पिछला जो challenge था वो तो amazing था और first वाला challenge था वो तो भाई thrilling था तो चलिए हमारी एक trade हमें लेनी है इस challenge को complete करने के लिए तो आप comment section बताएगे जैसे कि मैंने series के starting बताएगे था आपका contribution comment के तोर पे रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपका participation बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसको बहुत कुछ आपको सीखने को मलेगा तो आप मुझे बताएगे comment section में क्या करना चाहिए तीन options आपके पास है call, put या फिर wait करना चाहिए कुछ समय अगर market को अभी read करने में problem हो रहा है तो आपका समय शुरू होता है अब आपको करना कुछ नहीं है वीडियो को pause कीजिए और comment कीजिए 5 से 10 सेकंड कर समय आपके पास मैं जा रहा हूँ call की direction में मैंने trade जो है वो place कर दी है 10 dollars की और यहाँ पर मैं आपको zoom करके scenario को दिखाता है तो भाई जिन जिन ने बोला था की call की direction में market जाने वाल है तो congratulations आप सभी को and congratulations आप मुझे भी दे सकते है comment section में क्योंकि हमने आज के दिन 2 challenges complete कर लिए एक challenge complete नहीं कर पाया और 100 dollars आपके भाई दोस्त आपके 100 dollars है ठीक है तो आप ले लेजेगा मुझसे telegram पे आपको मुझे message करना है दुख तो मुझे काफी होगा देते हैं जोक सापाट भाई कैसी लगी है सीरीज और कैसी लगती है वीडियोज कॉमेंट सेक्शन में और भाई इंस्टेग्राम पे भी आप मुझे से शिकायत कर सकते हो आपको कुछ अच्छा नहीं लगता तो चले मुलाकात करेंगे और एक्साइडिग वीडियो के जाथ स्टेए टून, कीप वाचिंग और थैंक यू सो मच पो वाचिंग इस वीडियो तिल दे एंड